Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में राइबोसोम के बारे में पढ़ेंगे। राइबोसोम का को commonly protein factory of the cell कहा जाता है। इसकी डिस्कवरी जो की थी क्लाउड ने की थी इन 1843 में। इसको नाम दिया था microsome, but the name gives by Palade in 1955 में। ठीक है, इसका जो पहले नाम था क्लाउड ने इसका नाम माइक्रोसोम दिया था, उसके बाद पैलेड ने इसे राइबोसोम बोला। और ये कहाँ पाया जाता है? Occurs ribosomes are present in both prokaryotic and euka prokaryotic and eukaryotic cells, दोनों में पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक सेल में सेवेंटी एस टाइप्स पाया जाता है और Eukaryotic cells में एटी एस टाइप का पाया जाता है। अब इसकी डेफिनेशन क्या होगी? Ribosome are smallest nucleoprotein particles present inside the cell and helpful in protein synthesis. ठीक है, जो राइबोसोम होता है वो स्मॉलेस्ट न्यूक्लियर पार्टिकल्स होते हैं और कहाँ पाए जाते हैं? सेल के अंदर वाले साइड्स में पाए जाते हैं और हेल्प करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में। ठीक है, बायोसिंथेसिस न्यूक्लियस में भी पाए जाते हैं, मतलब biosynthesis nucleus. On the basis of sedimentation official S ribosome are of two types, दो टाइप के पाए जाते हैं, सेवेंटी एस और एटी एस टाइप का। ठीक है, जो एस होता है वो सेडिमेंटेशन होता है उसका। तो सेवेंटी एस राइबोसोम जो होता है, seventy S ribosome present in prokaryotic cell like bacteria, blue green algae. और एटी एस राइबोसोम जो होता है वो पाया जाता है Eukaryotic cell में लाइक प्लांट एंड एनिमल्स। जो इसका स्ट्रक्चर होता है, each ribosome is found two unique substance which are joined together at the time of protein synthesis in the presence of Mg plus. ठीक है, जो राइबोसोम होता है वो किसके साथ, प्रोटीन के साथ जुड़ करके, ठीक है, एक जो एक सब यूनि यूनिक सबस्टेंस होता है वो किसके साथ, प्रोटीन के साथ जुड़ करके, और उसके साथ कौन जुड़ा होता है, मैग्नीशियम। उसमें क्या होता है, मैग्नीशियम आयन प्रेजेंट होता है, उससे क्या होती है, इसमें प्रोटीन सिंथेसिस होती है। ठीक है, two substance of seventy S ribosome are large substance fifty S and small substance thirty S. Two substance मतलब जो सेवेंटी एस राइबोसोम है उसका जो लार्ज सबस्टेंस होगा वो फिफ्टी एस होगा और स्मॉल सबस्टेंस थर्टी एस होगा। जबकि जो दूसरा है, ठीक है, जो एटी एस वाला है उसमें होगा two substance of eighty S Ribosome are large substance, sixty S जो होगा इसका लार्ज होगा और स्मॉल सब्सटेंस फोर्टी एस होगा, ठीक है। जो इसका केमिकल कंपोजिशन होता है, ribosome are made up of protein and RNA, ठीक है। किस किस से मिलकर के बना होता है? प्रोटीन एंड आरएनए से मिलकर के बना होता है। सेवेंटी एस राइबोसोम जो होता है उसमें जो लार्जेस्ट होता है वो फिफ्टी एस होता है और स्मॉलेस्ट थर्टी एस होता है। तो फिफ्टी एस में जो होता है प्रोटीन और आरएनए होगा। जो आरएनए होगा वो फाइव एस और थ्री एस में होगा, जबकि जो थर्टी एस होगा उसमें जो आरएनए होगा वो सिक्सटी एस होगा, ठीक है। जो एटी एस है ना उसमें सिक्सटी और सेवेंटी, सिक्सटी जो होगा लार्ज सब्सटेंस होगा और फोर्टी जो होगा स्मॉल सब्सटेंस होगा प्रोटीन। इसमें जो आरएनए होगा वो five S, five point eight S और ट्वेंटी एट एस होगा, जबकि जो फोर्टी एस वाला होगा उसमें सिर्फ एटी एस राइबोसोम होगा। Function, the main function of ribosome is to synthesis different type of protein, so ribosome is known as protein factory of the cell. जैसे ये है एक सेवेंटी एस वाला जो राइबोसोम है उसका बनाया हुआ है, इसमें सेवेंटी फिफ्टी एस बड़ा वाला है और सेवेंटी थर्टी एस छोटा, स्मॉल सब्सटेंस। और इसके साथ ये बीच में जो है ये एमआरएनए की चेन लगी हुई है, इसके साथ ऊपर से जॉइंट हुआ है ये एमिनो एसिड की चेन जुड़ी हुई है जो कि प्रोटीन से बनी होती है। एमिनो एसिड किससे बने होते हैं? प्रोटीन से बने होते हैं। ये यहाँ से एमिनो एसिड को कोट करता है, ठीक है, कोट करेगा और कोट करने के बाद प्रोटीन का फॉर्मेशन करेगा।